Hello, how are you? I hope you guys are doing great. I, Prabhav Sharma, welcomes you all to Infinity Academy. अगर हौसले बुलंद हो, अगर हौसले बुलंद हो तो पर्वत भी एक मिट्टी का ढेर सा लगता है। तो इसी के साथ शुरू करते हैं हम अपने आज के सेशन की, जो कि होने वाला है आपका current affairs के ऊपर। अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जो current affairs है उसका वेटेज आजकल एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा होता है। तो हम इस सेशन में करंट अफेयर को कुछ इस तरीके से कवर करेंगे ताकि अगर आप कोई भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसमें करंट अफेयर आता है तो वहां पे जो क्वेश्चन है आप उसको हंड्रेड परसेंट बना पाए। तो काफी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है आपके लिए, तो बने रहिएगा। तो सबसे पहले अगर हम शुरू करते हैं सेशन को बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए, तो सबसे पहली बात जो हमें याद रखनी है वो याद रखनी है कि जो पीटी उषा है वो पहली वुमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की। तो पीटी उषा जो कि एक बहुत ही अकम्पलिश्ड और बहुत ही फेमस एथलीट है इंडिया की, तो वो अब इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की पहली वुमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं। अगर हम पीटी उषा के बारे में बात करें तो टोटल उन्होंने 11 मेडल जीते थे, जिसमें से चार गोल्ड थे एशियन गेम्स में बिटवीन 1982 से 1994 के बीच। और उसके साथ साथ उन्होंने चार गोल्ड मेडल सियोल में जो आसान गेम्स हुए थे उसमें भी जीते थे। जो उन्होंने जो पार्टिसिपेशन करती थे वो 200 मीटर, 400 मीटर हर्डल्स और 4 इंटू फोर हंड्रेड रिलेस जो होते थे इनमें उनका पार्टिसिपेशन होता था। और जो पीटी उषा हैं उन्होंने अपने जो कैंडिडेंसी पेपर सबमिट किए थे वो 27 नवंबर 2022 में सबमिट किए थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखनी है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। तो पीटी उषा जो है वो पहली वुमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की, ठीक है। तो याद रखिएगा, एग्जामिनेशन में आपके पूछा जा सकता है। दूसरी बात अगर मैं करूं तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के जो वॉर गेम्स होता है, जिसको हम बोलते हैं ऑस्ट्रा हिंद 22, वो शुरू हो गए हैं। ये एक तरीके की बायलैटरल एक्सरसाइज होती है जो ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलिया है और जो इंडिया है उनके बीच में, यानी ऑस्ट्रेलिया की जो आर्मी है और जो इंडिया की आर्मी है इनके बीच में एक ये बायलैटरल एक्सरसाइज होती है। तो इस बार जो 22 की एक्सरसाइज थी वो शुरू हो गई है। और कहां पे होती है ये, ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन में। तो ये जो एक्सरसाइज है वो आपकी फील्ड फायरिंग रेंजेस राजस्थान में होती है, ठीक है। कहां पे? Mahajan field firing ranges in Rajasthan. तो ये जो है ये 11 दिसंबर तक चलने वाली है और this is the first exercise in the series of Austra. तो जो हमारी सीरीज ऑफ ऑस्ट्रा होती है ये उसमें से पहली एक्सरसाइज है जिसमें कि दोनों आर्म फोर्सेस जो हैं वो हिस्सा लेने वाली हैं। और इस एक्सरसाइज के दौरान बहुत अलग-अलग तरीके की जो ड्रिल्स हैं या अलग-अलग तरीके के जो प्लानिंग है वो सारी चीजें यहाँ पे परफॉर्म की जाती हैं, ठीक है। और ये एक्सरसाइज हम इसलिए करते हैं ताकि जो दोनों आर्मीज हैं उनके बीच में एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो पाए और इंटर पेराबिलिटी डेवलप हो पाए और दोनों जो आर्मीज हैं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की वो स्ट्रेंथन हो पाए, तो इसलिए ये परफॉर्म की जाती है। तो आपको याद रखना है कहाँ पे होती है, राजस्थान में शुरू हुई है और आ, जो नाम क्या है, जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ड्रिल एक्सरसाइज होती है तो उसका नाम है आपका ऑस्ट्रा हिंद 2022 या ऑस्ट्रा हिंद 22, ठीक है। तो पूछा जा सकता है ये भी आपके एग्जामिनेशन में, तो इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा जो इंडियन बॉक्सर्स हैं टोटल उन्होंने चार गोल्ड मेडल जीते हैं आपके यूथ वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। तो इंडियन बॉक्सर्स ने टोटल ऑफ यहां पर ग्यारह मेडल्स जीते हैं, जिसमें से आपके चार गोल्ड हैं और इसी के साथ साथ चार सिल्वर हैं और तीन ब्रॉन्ज हैं। तो टोटल यहाँ पे ग्यारह गोल्ड मेडल जीते हैं इंडियन बॉक्सर्स ने यूथ वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में। तो ये जो यूथ वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप है ये कहाँ पे हो रही थी, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो ये आपका लूशिया में हो रही थी और ये कब से कब तक चली, तो ये फोर्टीन नवंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स नवंबर के बीच चली। तो यहाँ पे जो गोल्ड था वो रवीना, देविका और वंशराज और विश्वनाथ, टोटल चार गोल्ड मेडल यहाँ पे जीते हैं। तो गोल्ड मेडल यहाँ पे चार थे। इसके अलावा अगर मैं सिल्वर मेडल की बात करूं तो टोटल ऑफ यहाँ पे सिल्वर भी चार मेडल थे, सिल्वर भी चार थे और बचे हुए जो ब्रॉन्ज मेडल थे वो तीन थे। तो टोटल यहाँ पे इलेवन मेडल्स थे जो हमारे बॉक्सर्स ने जीते हैं। अगर मैं वुमेन कैटेगरी में बात करूं तो टोटल वुमेन कैटेगरी में आठ मेडल आए हुए हैं, जिसमें से तीन गोल्ड, तीन सिल्वर और चार ब्रॉन्ज होंगे। सॉरी, तीन वुमेन कैटेगरी में टोटल आठ आए थे, जिसमें से तीन गोल्ड, दो सिल्वर और आपके चार ब्रॉन्ज हैं। बाकी मेंस कैटेगरी में दो गोल्ड और एक सिल्वर। तो ये भी आप चाहें तो याद रख सकते हैं। वुमेन्स कैटेगरी में टोटल आपके आठ मेडल आए हैं और जो मेंस कैटेगरी है उसमें आपके टोटल क्या तीन मेडल आए हुए हैं, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। एक आपको ये याद रखना है कि कहाँ पे हुआ था, तो आपका लानूशिया में हुआ था और फोर्टीन नवंबर से ट्वेंटी सिक्स नवंबर के बीच हुआ था। इसके अलावा आपकी जो थर्ड शिप सर्वे वेसल थी जो कि इशक बोलते हैं हम, वो लॉन्च कर दी गई है इंडियन नेवी के द्वारा, ठीक है। टोटल यहाँ पे हम चार सर्वे वेसल लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें से तीसरी सर्वे वेसल लॉन्च कर दी गई है। और पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि सर्वे वेसल होता क्या है। तो सर्वे वेसल बेसिकली एक तरीके का जहाज होता है, सबमरीन होता है, जिसकी मदद से हम अंडरग्राउंड सर्वेस करते हैं। तो टोटल ऑफ चार सर्वे वेसल लॉन्च होने थे, जिसमें से तीसरा लॉन्च कर दिया गया है, है ना। इसके पहले दो और लॉन्च किए जा चुके हैं। तो four S L V ship was signed between आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है और Garden Reach Ship Builders and Engineers हैं, तो इन्होंने इनको चार शिप वेसल लॉन्च करने थे, जिसमें से तीसरा लॉन्च कर दिया गया है। और जो पहला शिप वेसल बना था वो कहाँ पे बना था? जे आर एस ई में। तो ये जो एस एल वी शिप्स हैं, बेसिकली जो हमारी शिप वेसल्स हैं ये कौन सी हैं? S L V ship vessels हैं। तो ये जो हमारी एग्जिस्टिंग शिप वेसल्स हैं संध्या क्लास सर्वे, उनको रिप्लेस करेंगी with new generation of hydrographic equipment. तो इसमें काफी मॉडर्न इक्विपमेंट्स हैं और काफी अच्छा इसमें ओशनोग्राफिक डेटा भी हम यहाँ पे, मतलब ओशनोग्राफिक डेटा की मदद से और अच्छे से ये जो हाइड्रोलिक हाइड्रोग्राफिक इक्विपमेंट है ये और अच्छे से ओशनोग्राफिक डेटा को कलेक्ट कर पाएंगे, यानी आपका जो अंडरग्राउंड डेटा है उसको और बेहतर तरीके से कलेक्ट कर पाएंगे। तो ये जो सर्वे वेसल होती है 110 मीटर लॉन्ग है, 16 मीटर वाइड है और ऑलमोस्ट जो इसका डिस्प्लेसमेंट होता है वो 3400 टन्स का होता है और इसमें 241 लोग आ सकते हैं। इसका जो प्रपल्शन सिस्टम है उसमें दो मेन इंजन होते हैं, ठीक है, खैर इतना डीप में जाने की हमें जरूरत नहीं है। और इसकी जो स्पीड होती है वो 40 नॉट्स होती है और जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो 80 नॉट्स होती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो हमारी थर्ड सर्वे वेसल थी, जिसका नाम आपको काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि नाम आपसे पूछा जा सकता है, नाम क्या है इसका? इक्शाक, ठीक है, नाम क्या है आपका इसका? इक्शाक। तो ये इक्शाक आप याद रखिएगा, ये आपसे जरूर पूछा जाएगा एग्जामिनेशन में कि जो सर्वे थर्ड सर्वे वेसल लॉन्च की गई है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है इक्शाक, ठीक है। इसके अलावा जो आपके ई ग्राम स्वराज और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है उन्हों को गोल्ड मेडल मिला है अंडर नेशनल ई गवर्नेंस में। तो ये जो ई गवर्नेंस का नेशनल अवार्ड था उसमें ई ग्राम स्वराज और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज इनको गोल्ड मेडल मिला है, ठीक है। तो काफी अच्छी बात है। क्यों मिला हुआ है? क्योंकि इनका जो परफॉर्मेंस था काफी बेहतरीन था, इसकी वजह से इनको गोल्ड मेडल मिला है, ठीक है। तो काफी अच्छा वर्क था, excellence and exemplary work done by the team e governance and supported by team NIC MOPR, ठीक है। Various stakeholders, especially Panchayati Raj institution, which adopted e-Panchayat application very fast, have helped in making the Panchayat Mission Mode project successful by strengthening the Panchayat Raj system and making it effective, transparent and efficient. तो काफी अच्छे तरीके से, काफी इफेक्टिव, ट्रांसपेरेंट और एफिशिएंट तरीके से इन्होंने काम किया था, इसीलिए इनको national award for e governance मिला है। किसको? आपकी ई ग्राम स्वराज और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा fourteenth edition of Aero India 2023 जो कि आपका हेल्ड होगा 13 टू 17 फरवरी, कहां पे होगा और बैंगलोर में होगा, ठीक है। तो ये आपका अनाउंसमेंट हो गया है कि जो फोर्टीन्थ एडिशन है एरो इंडिया का वो आना आ, जो हेल्ड होने वाला है वो कब होने वाला है? फरवरी में हेल्ड होने वाला है, 13 टू 17 फरवरी में। अब ये एरो इंडिया क्या होता है? एक तरीके का बैनिरियल एयर शो होता है जिसमें आ, आप एक तरीके का एयर शो, जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारा इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे में भी जो एयर शो होता है उसी तरीके का ये भी एक एयर शो होता है जो कि आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अनाउंस किया है। और ये जो ऑर्गेनाइज करता है वो एच करता है। एच यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा, जिसमें 500 से ज्यादा कंपनीज जो हैं वो हिस्सा लेंगी और साथ ही साथ 25 से ज्यादा कंट्रीज से, यानी 500 कंपनीज पैंतीस से ज्यादा कंट्रीज से हिस्सा लेने वाली हैं। तो more than 500 companies from 35 countries will be taking part in this. इसके अलावा और आप ये याद रख सकते हैं कि पहले ये पांच दिन का होता था, अभी इसको कट करके तीन दिन का कर दिया, यानी थर्टीन टू सेवनटीन, ठीक। सॉरी, जो एशिया प्रीमियर एयर शो था वो फाइव डेज के लिए होता था, उसको तीन कर दिया गया है। The fourteen edition is scheduled for fifteen days. जो अभी जो फोर्टीन एडिशन होने वाला है ये पांच दिन का ही होने वाला है, ठीक है। और जो पिछले इसके थे उनको कोविड की वजह से हाइब्रिड मॉडल में शिफ्ट कर दिया गया था, तो अब ये फुल फ्लैश तरीके से 2023 में आपका फरवरी थर्टीन टू सेवनटीन में होगा। और कौन ऑर्गेनाइज करेगा? आपका एच एल, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे भी याद रखना है। फिर अभी जो आपका 2023 का रिपब्लिक डे आने वाला है, तो उसके लिए जो चीफ गेस्ट होने वाले हैं वो इजिप्ट के प्रेसिडेंट होने वाले हैं। India has invited Egyptian president Abdel Fattah el Sisi as the chief guest for Republic Day. तो अगला जो हमारा रिपब्लिक डे आने वाला है 2023 में, तो उसके जो चीफ गेस्ट होने वाले हैं वो आपके इजिप्ट के प्रेसिडेंट अबेल फतेह एल सीसी होने वाले हैं, ठीक है। और ये जो फॉर्मल इनविटेशन था वो हमारे जो करंट एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं शिव जयशंकर, उन्होंने 16 अक्टूबर को जब वो ऑफिशियल विजिट पे गए थे इजिप्ट पे तो उनको दिया था। जो अगर हम इजिप्ट की बात करें तो इंडिया में जो जी ट्वेंटी समिट होने वाला है तो इजिप्ट जो नाइन गेस्ट कंट्रीज हैं उनमें से एक होने वाली है। तो यहाँ पे आपको एक चीज मुझे कमेंट कर कर बताना है कि जो हमारा 2022 का समिट हुआ था जी ट्वेंटी, वो कहाँ पे हुआ था और कब हुआ था। हाल ही में हुआ था, पर कहाँ पे हुआ था और किस डेट पे हुआ था वो आपको डेट मेंशन करनी है, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके करंट अफेयर के लिए, ठीक है। फिर इसके पहले जो था, जो कोविड की वजह से कोई भी चीफ गेस्ट हमने नहीं बुलाया था 21 और 22 में, लेकिन 2020 का जो हमारा सेलिब्रेशन था तो उसमें हमारे जो ब्राजील के प्रेसिडेंट थे जैर बोल्सोनारो, वो आए थे। तो ये भी आप याद रख सकते हैं और ये भी काफी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। डेफिनेटली आपको आपके एग्जामिनेशन में ये देखने को मिलेगा कि जो इजिप्शियन प्रेसिडेंट हैं उनको एज रिपब्लिक डे में चीफ गेस्ट बुलाया गया। तो अगर आपने हाल ही में कोई एग्जाम दिया होगा तो आपका यहां से भी एक क्वेश्चन बना हुआ था, आपका जो ब्राजीलियन प्रेसिडेंट हैं उनसे भी क्वेश्चन कई बार एग्जामिनेशन में फ्रेम हुए हैं, तो यहां से भी डेफिनेटली एग्जामिनेशन में क्वेश्चन फ्रेम होगा, आपको याद रखना है।
इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उन्होंने दीपा मलिक को ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है निक्षय मित्र का। तो पहले मैं बताता हूं कि दीपा मलिक कौन है। तो वैसे हम सभी जानते हैं जो दीपा मलिक हैं वो एक इंडियन एथलीट हैं और बहुत ही फेमस एथलीट हैं। पैरा ओलंपिक में पहली बार ऐसी पहली वुमेन थी जिनको गोल्ड मिला था। She is the first Indian women to win a medal in Paralympic Games and won a silver medal, silver medal और गोल्ड मेडल जीतने वाली हमारी मतलब सिल्वर गोल्ड मेडल जीतने वाली हमारी पहली भारतीय महिला थी जिनको 2016 में पैरा ओलंपिक्स में शॉर्ट पुट में गोल्ड मिला था। इसके अलावा उन्होंने जो हमारा जैवलिन इवेंट होता है ग्रैंड प्रिक्स, उसमें भी इनको गोल्ड मेडल मिला था 2018 में। तो काफी फेमस है। इनको जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है निक्षय मित्र का। तो निक्षय मित्र जो है एक तरीके का इनिशिएटिव है हमारी गवर्नमेंट का, जिसमें जो हमारे वीवीआईपीज होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन्स होते हैं, वो ऐसे लोगों को गोद लेते हैं जो टीबी से ग्रसित हैं। तो उनका जो भी इलाज का खर्चा होता है या जो भी उनका पालन पोषण का खर्चा होता है वो हमारे वीवीआईपीज उठाते हैं। तो इसके लिए हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दीपा मलिक को एम्बेसडर चुना है। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये भी आपको याद रखना है कि government of India name Deepa Malik as a ambassador of Nikshay Mitra. ठीक है, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री डेजिग्नेटेड। तो जो हमारी uh, दीपा मलिक हैं उनको पद्मश्री, खेल रत्न, अर्जुन अवार्डेड, ये सारी चीजें मिली हुई हैं। और जो दीपा मलिक हैं उनको टीबी मुक्त भारत, जो एक टीबी मुक्त भारत के अंडर ही एक इनिशिएटिव है, एक निक्षय मित्र, तो उसके लिए उनको ब्रांड ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। इसके अलावा जो आपका नेशनल कैडेट कॉर्प्स सेलिब्रेट किया उन्होंने अभी सेवेंटी फोर्थ एनिवर्सरी डे को, यानी एनसीसी ने अपना सेवेंटी फोर्थ एनिवर्सरी डे मनाया है। और आप काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, आपकी जो एनसीसी है वो ऑर्गेनाइजेशन थी, कब स्टैब्लिश की गई थी? 1948 में, और उन्होंने अभी हाल ही में अपना सेवेंटी फोर्थ एनिवर्सरी मनाया है ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर को। तो एक्चुअल में जो आपका फोर्थ संडे होता है हर नवंबर का, उस दिन ये मनाया जाता है। ठीक है, तो इस ओकेशन को मार्क करने के लिए जो हमारे डिफेंस सेक्रेटरी थे श्री गिरधर अरामाने, वो वहां पे मौजूद थे। ठीक है, और ये न्यू दिल्ली में मनाया गया 26 नवंबर 2022 को, सो सॉरी ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर को 2022 को। ठीक है, और जैसा कि मैंने आपको बताया हर फोर्थ संडे को ये नवंबर की मनाया जाता है। NCC was raised on 15 July 1948 in New Delhi. तो 15 जुलाई 1948 को ये रेस की गई थी। ठीक है, और हर साल नवंबर के फोर्थ जो संडे होता है उस दिन इसको मनाया जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना आपको सेवेंटी फोर्थ एनिवर्सरी एनसीसी की कब मनाई गई? ट्वेंटी सेवन्थ 2022 को। ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही। अगर आपको जो पीडीएफ है ये अगर आपको चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं at the rate Infinity Education, आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगी। साथ ही साथ आप चाहें तो प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं Infinity एजुकेशन का। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो you can always contact on the number eight five three zero three double six five six five. ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही रखते हैं। Make sure that you are subscribing the channel if you haven't subscribe the channel until yet, और don't forget to press the bell icon, ताकि जो हम इस तरीके के वीडियो लाते रहते हैं उसकी आपको नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तो मेक श्योर कि आप ये सेशन लगातार देखने देख रहे हैं, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और काफ़ी सारे current affairs के आपको एज इट इज जो क्वेश्चंस हैं इन्हीं टॉपिक से देखने को आपके एग्जामिनेशन में मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। All the best, have a great day, keep smiling and stay motivated. Thank you so much.